नमस्कार साथियों, चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे इतिहास पर, और याद रखिए सभी क्लासें आपकी UPSC और state PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। तो आज हमें मध्यकालीन भारत में पहला चैप्टर कवर करना है, और याद रखिए इससे पहले जितनी भी आपकी क्लासें ली गई हैं वो UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बना रखी है ना, उसी में डली हुई है, तो वहाँ जाकर आप लोग क्रम से सभी क्लासों को देख सकते हैं। तो मध्यकालीन भारत के हमें अध्ययन के क्या-क्या स्रोत रहे हैं जिससे हम लोग मध्यकालीन भारत के बारे में जानते हैं, तो इस सब के बारे में हमें मालूम करना है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। और मुझे लगता है कि आपको बता दूं कि इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं, और इसका एक ही उपाय रहता है कि आप लोग कम से कम पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिएगा, आपसे कम से कम मालूम चल जाएगा कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो दिल्ली सल्तनत की बात करें तो प्राचीन काल में भारत में भारत में क्रमबद्ध इतिहास लिखने की परंपरा छिटपुट रूप से विकसित हो चुकी थी, और आप देखेंगे भारत में इसे विकसित करने का श्रेय तुर्क और मुगलों को प्राप्त है। भारत में इसे विकसित करने का इतिहास लिखने की कला की वो बात हो रही है, तो तुर्क और मुगलों ने इसे नियमित रूप से विकसित किया। और पूर्व इस्लाम काल में अरबी अरबों के बीच वंशावलियां वंशावलियां लिखने की परंपरा विकसित थी, और जिसे क्या कहते थे, जिन्हें अंसाब कहते थे, अंसाब, ठीक है। और सीरत हजरत मोहम्मद की जीवनियों का संकलन है, किसमें? सीरत में। योद्धाओं के वृतांत मगाजी के रूप में संकलित किए गए। तबकात सामान्य इतिहास से संबंधित ग्रंथ है जिसमें विभिन्न समुदाय के संबंध में ऐतिहासिक जानकारी मिलती है। और मध्यकालीन प्रशस्तियों के लिए मनाकिब या फिर फजाइल शब्द का प्रयोग किया गया है। और मध्यकालीन प्रमुख अगर ग्रंथ आप लोग देखना चाहें तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा शाहनामा हो गई, ये प्रशस्तियों में सबसे महत्वपूर्ण मोहम्मद तुगलक से संबंधित है, और इसकी रचना अगर आप देखेंगे तो बदरुद्दीन ने की थी। किसकी? शाहनामा की। और एक कई बार आपसे पूछ लेता है कि जो शाहनामा है ये किससे, किस शासक से संबंधित है, तो मोहम्मद तुगलक से संबंधित है। किससे? मोहम्मद तुगलक से। और इसकी रचना किसने की थी? बदरुद्दीन ने, ठीक है। तारीख फिरोज शाही के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये इसमें नैतिक उपदेश प्रदान करने वाली रचनाओं में सर्वप्रथम शम्से सिराज अफीफ की यह रचना है। किसकी है? शम्से सिराज अफीफ की रचना है। और इसमें फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल का वर्णन आपको देखने को मिलेगा, तारीख फिरोज शाही।
फिर आप देखेंगे चचनामा आप लोगों ने सुना होगा, ये अरबों की सिंध विजय का विस्तृत उल्लेख है। इसमें देखिए अरबों की जो सिंध विजय थी ना, इसका उल्लेख देखने को मिलेगा, इसका, इसके बारे में इससे जानेंगे। और यह मोहम्मद बिन कासिम के अभियान, उसके शासन प्रबंधन आदि के संबंध में एक प्रमाणिक स्रोत माना जाता है। अज्ञात लेखक द्वारा अरबी भाषा में लिखी, बाद में अबू बकर और खोपी ने इसका फारसी अनुवाद किया। तो इसके लेखक का मालूम ही नहीं है किस कौन से लेखक ने लिखी हुई थी, लेकिन बाद में आप देखेंगे फारसी में बकर और अबू बकर और खोपी ने इसका अनुवाद किया। फिर आप देखेंगे तहरी तहकीक ए हिंद, जिसे आप लोग किताबुल ए हिंद भी कहते हैं, इसकी रचना अलबेरूनी ने की थी और अरबी भाषा में की थी। अलबेरूनी ने किसमें? अरबी भाषा में। और सर्वप्रथम आप देखेंगे सचारू से ने इसका अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया था। अनुवाद कहने का मतलब है कि इस भाषा से आप देखिए दूसरी भाषा में उसका एक तरह से ट्रांसलेशन करना आप कह लीजिएगा, ठीक है, जिससे क्या रहे कि कोई अंग्रेजी में है तो हिंदी में उसका अनुवाद हो जाता है, जिससे हिंदी पढ़ने वाले लोग आसानी से पढ़ सकेंगे। और हिंदी भाषा में इसका अनुवाद रजनीकांत शर्मा के द्वारा किया गया था। और यह रचना आप देखेंगे 1017 से 1080 के बीच भारतीय जीवन के अध्ययन और निरीक्षण पर आधारित है। और इस ग्रंथ में अलबेरूनी ने महमूद गजनवी के समय के भारत की राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक स्थितियों का वर्णन किया। इसमें यह एक खगोल शास्त्री, ज्योतिष शास्त्री था और अठारह सौ उन्नीस, अठारह माफ करिए, दस सौ अठारह उन्नीस या दस सौ उन्नीस में महमूद गजनी के साथ भारत आया था। उसने स्वतंत्र रूप से भारत का अवलोकन करने कर अपने ग्रंथ की रचना की, ठीक है। फिर आप देखेंगे ताज उल मासिर, ताज उल मासिर, और इसकी रचना अगर सदरुद्दीन मोहम्मद हसन निजामी ने की थी। इनके लेखकों जरूर याद रखिएगा, वनडे एग्जाम में तो आप देखते हैं फेवरेट क्वेश्चंस रहते हैं ये। तो मूल रूप से ये अरबी में लिखी गई थी, अरबी भाषा में, और दिल्ली सल्तनत के सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में सेवारत था ये। और इतिहासकार एलियट, इलियट और डाउसन ने इसका अंग्रेजी अनुवाद किया। ताज उल मासिर ऐसे पहली पुस्तक है जो दिल्ली सल्तनत के इतिहास को गजनी, मध्य एशिया अथवा इस्लाम के इतिहास से अलग करती है। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। रख पाओगे याद? रखना चाहिए, रखो। तबकात नासिरी, इसके रचनाकार की अगर बात करें तो मिनहाज उस सिराज ने फारसी भाषा में लिखा था इसे। इसकी रचना किसने की थी? मिनहाज उस सिराज ने। किस भाषा में? फारसी में। मोहम्मद गौरी की भारत विजय तथा नव स्थापित तुर्की सल्तनत के इतिहास के बारे में आपको इस ग्रंथ से जानकारी मिलती है। और यह ग्रंथ नसरुद्दीन महमूद महमूद गुलाम वंश के को समर्पित है।
ठीक है, फिर आप देखेंगे तारीख फिरोज शाही व फतवा ये जहांदारी, तो इस ग्रंथ की रचना जियाउद्दीन बर्नी ने की थी। तारीख फिरोज शाही में बलबन से लेकर फिरोज शाह तुगलक के शासन के छठे वर्ष तक नौ शासकों का उल्लेख मिलता है इसमें। और इतिहासकार एलियट और डाउसन ने इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। फिर आप लोग तारीख फिरोज शाही सुनेंगे। फिरोज शाह तुगलक द्वारा संरक्षण प्राप्त शमसे सिराज अफीफ द्वारा लिखी, और इसमें तैमूर वंश के तैमूर के प्रत्यक्ष आक्रमण का भी उल्लेख मिलता है, जानकारी मिलती है। फिर आप देखेंगे फतुहात फिरोज शाही, यह सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा थी। क्या थी? आत्मकथा थी। आज भी तो आप देखते हैं लोग अपनी आत्मकथा लिखते रहते हैं। और जिसे बहमनी राज्य के संस्थापक अलाउद्दीन बहमन शाह के सर, माफ करिए, यह सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा थी। और इस ग्रंथ को लिखने का सुल्तान फिरोज शाह का मुख्य उद्देश्य अपने को एक आदर्श मुसलमान सिद्ध करना था। हम लोगों ने एक पॉइंट लाइन छोड़ के अगले पर पहुंच गए। हो जाता है कभी कभी, बड़ी बड़ी बातों में छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं। फिर आपकी फुतू उस सलादीन सलातीन, और इसके लेखक की बात करें तो ख्वाजा अब्दुल्लाह मलिक इसामी थे, और जिसे इसने बहमनी राज्य के संस्थापक अलाउद्दीन बहमन शाह के संरक्षण में, और आप देखेंगे कि बारह सौ कब बारह सौ पचास में पूर्ण किया था। यह ग्रंथ बहमन शाह को समर्पित है। किसे समर्पित है? बहमन शाह को। तो ये भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चन पूछ ले तो आप लोग आसानी से जवाब दे पाएंगे और देते रहना चाहिए। फिर आप देखेंगे तारीख सिंध या तारीख मासूमी, तो इसकी रचना मोहम्मद मोह, मीर मोहम्मद मासूम ने की थी। यह पुस्तक चचनामा पर आश्रित है। तारीख यामनी, इसे आप लोग किताब उल यामनी के नाम से जानते हैं। इसकी रचना उतबी ने की थी और अरबी भाषा में लिखित इस पुस्तक में सुबुक्तगीन और महमूद गजनवी का 1020 तक का इतिहास वर्णित है। उतबी आप देखेंगे महमूद गजनी का शाही इतिहासकार था। कैसा इतिहासकार था? शाही इतिहासकार था। फिर आप देखेंगे तारीख मसूदी, इसकी रचना अब्दुल फजल मोहम्मद बिन हुसैन अल वैहाकी ने की थी और इसमें महमूद गजनवी के इतिहास, दरबारी जीवन, कर्मचारियों के षड्यंत्र का विवरण मिलता है। और बैहाकी की एक अन्य रचना है तारीख सुबुक्तगीन, और लैनफुल ने इसे पूर्वी पै, पेपस की उपाधि दी थी, तो ये भी याद रखिएगा। तारीख, फिर आप देखेंगे तारीख मुबारक मुबारक शाही, इसकी रचना याहिया बिन अहमद सरहिंदी ने की थी और सैयद वंश के के शासक मुबारक शाह के संरक्षण में की थी इसने। यह ग्रंथ सैयद वंश का एकमात्र समकालीन स्रोत है। यह ग्रंथ मुबारक शाह को समर्पित है।
इब्न बतूता, इसका मूल नाम आप सभी जानते होंगे कि शेख फतेह अबू अब्दुल्ला था। किसका? इब्न बतूता का पूरा नाम, जो मोरक्को अफ्रीका का मूल निवासी था। और 1333 में आप देखेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में भारत आया था और 14 वर्षों तक भारत रहा। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि जो इब्न बतूता था ये किसके शासनकाल में भारत आया था, तो ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के, ठीक है, 1313 में। और मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली का काजी इसे नियुक्त किया था, जो 8 वर्षों तक इस पद पर आया। कालांतर में उसके विरुद्ध भ्रष्टाचार और बेईमानी के आरोप भी लगे थे, जिसके कारण उसे आप देखेंगे कारागार में भी डाल दिया गया था और बाद में रिहा कर दिया गया था। और 1442 में मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे अपना दूत बनाकर चाइना भेजा था। चाइना आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी है। और इसकी पुस्तक रेहला अरबी भाषा में है। और अगर आपसे पूछे कि रेहला किसकी कृति है, तो इब्न बतूता की। जो उसका यात्रा वृतांत है वो इस ग्रंथ में भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक स्थिति का वर्णन मिलता है। और इसमें सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक की गुप्तचर व्यवस्था, डाक व्यवस्था, उसकी मृत्यु की परिस्थितियों का वर्णन भी देखने को मिलेगा। इसके अतिरिक्त रेहला में मोहम्मद बिन तुगलक के व्यक्तिगत जीवन, उसके विचार, प्रशासनिक योजना, राज दरबार की स्थिति, सामाजिक आर्थिक जीवन की झलकियां भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी इसमें। फिर आप लोगों ने माल फुजात ए तैमूरी और ये तुर्की भाषा में लिखित अमीर तैमूर की आत्मकथा है। और सर्वप्रथम अबू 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 तालिब हुसैनी ने इसका फारसी भाषा में अनुवाद किया और बादशाह शाहजहां को भेंट स्वरूप दी थी। जफरनामा और इसे सर सरफ उद्दीन अली याजिद ने अमीर तैमूर के पुत्र के संरक्षण में लिखा था और यह अमीर तैमूर की जीवन गाथा है। फिर आप देखेंगे वाकिया ये मुस्ताकी और तारीख मुस्ताकी, इसकी बात करें तो इन दोनों ग्रंथों की रचना शेख रिजा कुल्लाह ने की थी और इन दोनों में लोधी और सूर वंशों के अतिरिक्त मालवा और गुजरात के अफगान राजवंशों का वर्णन मिलता है। तारीख सलातीन ए अफगान तो अहमद यादगार ने इसे बहलोल लोधी से लेकर हेमू की मृत्यु तक की घटनाओं का वर्णन किया है इसमें। फिर आप देखेंगे अदाबुल हरब की हरब व सुजाअत ए फक मुदब्बीर की रचना है और इस ग्रंथ का संक्षिप्त रूप से अदाव उस सलातीन है जो इल्तुतमिश को समर्पित है। फिर आप देखेंगे इंसा ए मेहरू और यह तुगलक काल में सुल्तान के प्रांतपति ऐनुल मुल्क के पत्रों का संकलन है। उसी के पत्रों को संकलन करके ये बनाई गई इंसा ए माहरू, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि तारीख रसीदी, ये मिर्जा हैदर द्वारा लिखित ग्रंथ है, इसमें कश्मीर के इतिहास का वर्णन मिलता है। तारीख गुजरात, ये मीर अबू तुरवाउली के द्वारा लिखी गई है। रियाजुल इंसा, ये बहमनी वजीर महमूद गवा के पत्रों का संकलन है। मुखजान ये अफगानी, ये आप देखें न्याम नियामत उल्लाह द्वारा लिखित लोधी वंश के शासकों का वर्णन मिलता है। फिर आप लोगों ने अमीर खुसरो के बारे में सुना होगा, ये काफी चर्चित लेखक है आपके ये। इसका अन्य नाम है तूती ये हिंद, तूती ये हिंद के नाम से भी काफी प्रसिद्ध रहा है। इसका जन्म देखेंगे तो बारह सौ तिरपन में इटा जिला पटियाली गांव में हुआ था और इसने आठ सुल्तानों का शासन देखा, यानी कि आप देखिए कि लंबे समय तक ये जीवित रहा। प्रारंभ में वह बलबन के बड़े पुत्र मोहम्मद की सेवा में रहा और मंगोलों द्वारा युद्ध में मोहम्मद मारा गया और अमीर खुसरो को बंदी बना लिया गया, किंतु बाद में वह भाग गया और इसके बाद कैकुबाद, क्यूमर्स, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के बाद आप मुबारक खिलजी और अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक खिलजी, खुसरो शाह और ग्यासुद्दीन तुगलक तक के शासकों से संबंधित रहा है। इससे इतने शासकों का इसने अब शासन देखा हुआ है। यह अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान में उसके साथ भी गया था और यह प्रथम मुस्लिम कवि है जिसने हिंदी शब्दों का खुलकर प्रयोग किया। फारसी कविता का भारतीयकरण करने वाला प्रथम कवि भी यही है। इसकी प्रमुख रचनाएं अगर आप देखें तो किर, किरण उन किरण उस सादेन बुगरा खां द्वारा अपने पुत्र कैकुबाद से मिलने की कहानी। फिर आप देखें मिफ्ताह उल फुतो, जलालुद्दीन खिलजी के सैनिक अभियानों का वर्णन। खजायन उल फुतो, इसे तारीख अलाई के नाम से भी जाना जाता है और इसमें अलाउद्दीन खिलजी के शासन के प्रथम सोलह वर्षों का घटना और उसके दक्षिण भारत के सैनिक अभियानों आदि का वर्णन मिलता है। आसिका गुजरात के राजा करण की पुत्री देव देवलारिन रानी और अलाउद्दीन के पुत्र खिज्र खां की प्रेम गाथा का वर्णन है और यह ग्रंथ काव्य शैली में लिखा गया है। तो आप समझ सकते हैं कि उस समय भी ये प्यार व्यार चलता होगा, चलता था, चलता क्या होगा। नूर सिपिर, नूह सिपिर, ये अलाउद्दीन खिलजी के पुत्र मुबारक शाह खिलजी की चाटुकारिता का वर्णन है इसमें। और इस ग्रंथ में खुसरो ने भारत की तुलना स्वर्ग के उद्यानों से की हुई है। तुगलक नामा काव्य शैली में लिखित इस ग्रंथ में खुश खा खुशख साहेब गियासुद्दीन तुगलक के मध्य कूटनीति व युद्ध, गियासुद्दीन तुगलक द्वारा दिल्ली का सिंहासन प्राप्त करने का वर्णन मिलता है। एजाज एक खुसरवी, इसमें धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में विशेषकर सूफी मत से संबंधित जानकारी मिलती है आपको। पुरातात्विक स्रोत अगर हम लोग देखें मध्यकालीन भारत के बारे में तो इस काल की पुरातात्विक स्रोत मुख्य रूप से तीन आधारों पर विभाजित हैं: अभिलेख, मुद्राएं और स्थापत्य।
तो आप देखें, सबसे पहले अभिलेखों को देख लीजिए। पूर्व मुगल काल के लिए अभी भी अभिलेखीय साक्ष्य उतने महत्वपूर्ण नहीं जितने साहित्यिक स्रोत हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस समय काफी अच्छी तरह से लिखा जाना पढ़ना लगा था और उस समय की जो भी लिखी गई घटना है उसे आसानी से इस समय भी पढ़ सकते हैं हम लोग, ठीक है। और फिर भी महत्वपूर्ण घटनाओं के कालक्रम के निर्धारण और शासकों की क्रमानुसार सूचियों की तिथियां और क्रम के निर्धारण में तथा भौगोलिक सीमाओं के को समझने में सहायक होते हैं अभिलेख। और इस संदर्भ में उड़ीसा के दक्कन और दक्षिण भारत में हिंदू राजाओं में के अभिलेख उन क्षेत्रों के इतिहास पर महत्वपूर्ण प्रकाश डालते हैं। इन अभिलेखों से यह ज्ञात होता है कि मुस्लिम इतिहासकारों द्वारा लिखे गए विवरण मुख्य रूप से शासक वर्ग की दृष्टि में रखकर लिखे गए थे। सामान्य जन की दशा का उसमें कोई विशेष उल्लेख नहीं किया गया है। और इस काल के अभिलेख एपिग्राफी इंडिका तथा अन्य शोध पत्रिकाओं में प्रकाशित किए गए हैं। फिर आप देखेंगे मुद्राएं, करेंसी एक तरह से आप देख लीजिए। मध्यकालीन इतिहास में ग्रंथों में टकसालों की कार्यविधि अथवा मुद्रा शास्त्रीय इतिहास का बहुत ही कम उल्लेख किया गया है। और इन पुस्तकों में अंकित उपयोगी सामग्री के आधार पर ने, नेल्सन राइट ने the coinage and metrology the Sultan of Delhi नामा नामक पुस्तक लिखी, जिसमें विभिन्न प्रकार की मुद्राएं उनके परिणामों का भी उल्लेख किया गया है। फिर आप देखेंगे कि सल्तनत काल की बहुप्रचलित मुद्रा चांदी का टंक, इसे सहसगनी और तांबे का जीतल या अथवा जीतल था। और यद्यपि मोहम्मद बिन तुगलक ने 200 ग्रेन का एक सोने का सिक्का दीनार भी चलाया, 140 ग्रेन का चांदी का अदली भी उसके द्वारा चलाया गया था। उसके समय आप देखेंगे ही तांबे और का अथवा कांसे की प्रतीक मुद्राएं भी चलाई गई थी। सल्तनत कालीन शासकों ने अलाउद्दीन खिलजी और उसके उत्तराधिकारी मुबारक शाह खिलजी ने सोने और चांदी के चौकोर सिक्के भी चलाए थे। दिल्ली के प्रारंभिक सुल्तानों के सिक्कों में अब्बासी खलीफाओं के प्रति स्वामी स्वामी भक्ति की भावना अंकित रहती थी और किंतु बाद में सुल्तान जैसे मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ने अपने नाम से सिक्के चलवाए। महमूद गजनवी ने सबसे पहले लाहौर में चांदी का टंका चलवाया था और इसके इसके उसके सिक्के में एक तरफ कलमा लिखा रहता था जिसके साथ महमूद का नाम भी अंकित था और दूसरी तरफ आप देखेंगे उसे संस्कृत का अनुवाद रहता था उसका। और पंजाब के गजनवी गजनवी राजकुमारों ने मिश्रित धातु के सिक्के चलवाए, जिसमें एक तरफ अरबी कथन कूफी में लिखा था और दूसरी तरफ शिव का बैल अंकित होता था। दिल्ली के सुल्तानों में इल्तुतमिश ने सर्वप्रथम चांदी के टंक और तांबे की जीतल का प्रचलन प्रारंभ किया था। विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा पगोड़ा और मदुरा और बहमनी शासकों के सिक्के बहुतायत में प्राप्त होते हैं। विजयनगर के सिक्कों में अंकित शब्द पहले या तो कन्नड़ या फिर नागरी लिपि में लिखे जाते थे, परंतु बाद के सिक्कों में केवल नागरी लिपि का ही प्रयोग किया जाता है। मदुरा मदुरा और बहमनी के शासकों के सिक्के अधिकतर दिल्ली सुल्ताना सुल्तानों की नकल थी।
स्थापत्य की बात कर लेते हैं। सल्तनत कालीन भवन, स्थापत्य की शैली, सुल्तानों के कला प्रेम, कला के उत्कर्ष, कला की शैली, धार्मिक आस्थाओं, राजनीतिक प्रभुत्व और आर्थिक स्थिति आदि के अनेक आयामों पर, अनेक आयामों पर प्रकाश डालते हैं। और मध्यकाल में इंडो इस्लामिक शैली के विकास के अध्ययन का आधार तत्कालीन भवन है। और प्रांतीय प्रांतीय सुल्तानों की कलात्मक अभिरुचियां तथा उनकी आर्थिक दशा का अनुमान भवनों के आधार पर किया जा सकता है। भवनों का आकार, प्रकार और उनके, उसके निर्माण में निहित उद्देश्यों से समकालीन राजनीतिक, धार्मिक और आर्थिक और सांस्कृतिक नीतियों और प्रवृत्तियों को समझने में सहायता प्राप्त होती है। और आप सभी को बता देता हूँ, देखिए उस, इस समय जो भी आपके महल बनाए गए, जो भी बनाए गए, वो आज भी आप देखते हैं कि आपको देखने को मिलेंगे, आप लोग घूमने भी जाते होंगे। मुगल काल की बात करें तो इसमें साहित्यिक स्रोत आप देखेंगे तुजुक ए तुजुक ए बाबरी हो गई। मुगल काल का बारे में बात करें, ठीक है, पहले आप लोगों ने देखा है किसके बारे में, दिल्ली सल्तनत की वो सभी जानकारी थी, आप समझ रहे हैं। ये मुगल काल के बारे में हम लोग किन किन स्रोतों से जानकारी इकट्ठी करते हैं, इनके बारे में पता करते हैं इस समय के बारे में। तो साहित्यिक स्रोत में आप देखेंगे तुजुक ए बाबरी है, और मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी को तुर्की भाषा में लिखा था। मै, मैडम बेवरी द्वारा अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद किया गया, और लेनिन और अर्स्काइन ने भी अंग्रेजी अनुवाद में इसका अनुवाद किया। लेकिन सबसे अच्छा श्रेष्ठ माना जाता है किसका, बेवरीज, मैडम बेवरीज द्वारा। और इसका फारसी अनुवाद पाइंदा खां और अब्दुल रहीम खान खाना ने किया। इसने भारत की तत्कालीन राजनीतिक दशा, भारतीयों के तत्कालीन जीवन स्तर, फसलें, फूलों का विस्तृत वर्णन किया इसमें तुजुक ए बाबरी में। फिर आप देखेंगे तारीख रसीदी, मिर्जा और हैदर, मिर्जा हैदर दोगलात जो हुमायूं की शाही फौज का कमांडर था, इसने हुमायूं के शासनकाल में इसकी रचना की थी। और इसमें मध्य एशिया के तुर्कों के इतिहास, हुमायूं के काल का विस्तार से वर्णन मिलता है। फिर आप लोगों ने हुमायूं नामा भी सुना होगा। हुमायूं की बहन थी गुलबदन बेगम, इसके द्वारा, इनके द्वारा लिखा गया था। और एक खंड में बाबर का इतिहास, दूसरे खंड में हुमायूं का इतिहास आपको देखने को मिलेगा इसमें। वाकियात ए मुस्ताकी, ये रजाकुल्लाह मुस्ताकी द्वारा लिखित ऐसी पुस्तक है जिसमें लोदी और सूर काल के विषय में जानकारी मिलती है। और तारीख दौलत ए शेरशाही, शेरशाही ये हसन अली खान की पुस्तक है। तारीख शेरशाही ये अब्बास खान सारवानी द्वारा अकबर के आदेश में पर फारसी भाषा में लिखित है और शेरशाह के जीवन चरित्र और शासन प्रबंधन पर पर्याप्त प्रकाश डाल पड़ता है इससे। फिर अकबरनामा अबुल फजल द्वारा लिखित तीन भाग में है। इसका तीसरा भाग आईने अकबरी कहलाता है। इसमें अकबर की शासन प्रणाली का वर्णन, आईने अकबरी बादशाह अकबर के शासन सभ्यता और संस्कृति के को जानने का एक मूल्यवान स्रोत ग्रंथ है ये। तारीख बदायूनी ए अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा लिखा गया था। तो जो कि जहांगीरी, ये जहांगा जहांगीर की आत्मकथा है। इसमें जहांगीर ने स्वयं अपने सिंहासन पर बैठने के समय से लेकर शासन के सत्रह वर्षों तक का लिखा है और सत्रह से उन्नीस वर्ष का इतिहास मुअतमिद खां और अंतिम रूप से इसकी रचना का श्रेय मोहम्मद हादी को जाता है। तो ये भी याद रखिएगा।
फिर आप देखेंगे पादशाहनामा, तीन दरबारी इतिहासकारों ने अपनी, अपने ग्रंथों का नाम पादशाह नामा रखा। इस सभी, इन सभी में शाहजहां के शासनकाल का इतिहास मिलता है। तीन इतिहासकार इसमें मोहम्मद अमीन काज, काजवीनी है, अब्दुल हमीद लाहौरी है, मोहम्मद वारिस है। नुस्खा ये दिलकुश, दिलकुशा ये भीमसेन ने लिखा था। खुलासात उत तवारीख ये सुजान राय खत्री ने लिखा था। कानूनी हुमायूनी एक खुंद मीर द्वारा रचित इस ग्रंथ में हुमायूं की चापलूसी करते हुए उसे सिकंदर ए आजम खुदा का साया आदि उपाधि भी यहाँ दी गई है। एक फतू हाथ ए आलमगिरी ईश्वरदास नागर ने लिखा था। फतवा ए आलमगिरी मुस्लिम कानून का अत्यंत प्रमाणिक और विस्तृत सार संग्रह औरंगजेब के आदेश पर धर्मचार्यों का एक समूह द्वारा इसे तैयार किया गया था। ये मुगल कालीन प्रमुख विदेशी यात्री हो गए कि आप सभी से कई बार पूछ लेता है कि ये यात्री किस मुगल शासक के दरबार में आया था, कब आया था, तो इनसे भी, इनसे के बारे में भी हम लोग मुगलों के बारे में इनसे भी जानते हैं। एक था राल्फ फिच, ये अठारह सौ तिरासी से इक्यानवे की बात है। अकबर के शासनकाल में फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला प्रथम अंग्रेज व्यापारी था। एक क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे, प्रथम अंग्रेज व्यापारी किसके शासनकाल में आया था? अकबर के, राल्फ फिच। और विलियम हॉकिंस ये अट्ठा सोलह सौ आठ से ग्यारह जहांगीर के दरबार में आया था और ब्रिटिश राजा जेम्स प्रथम का राजदूत था। जहांगीर ने इसे सौ चार सौ का मनसब भी प्रदान किया था। सर थॉमस रो और एडवर्ड टेरी, ये आप देखेंगे 1615 से 1619 जहांगीर के दरबार में आने वाला दूसरा अंग्रेज शिष्टमंडल का नायक सर थॉमस रो अपने गुरु एडवर्ड टेरी के साथ आया था। और आप देखेंगे पूर्वी द्वीपों की यात्रा नामक विवरण में थॉमस रो ने मुगल दरबार के षड्यंत्र और धोखाधड़ी का वास्तविक विवरण भी प्रस्तुत किया है। फिर आप देखेंगे फादर एंथाना मोरे सेरात, ये आप देखेंगे पुर्तगाली फादर मोरेन सेरात फादर इक्वाविवा के साथ 1580 में अकबर के दरबार में आया था। इसे शाहजादा मुराद का शिक्षक नियुक्त किया गया था। पीटर मुंडी ये 1630 से 34 इतावली यात्री शाहजहां कालीन दुर्भिक्ष अकाल का विशद वर्णन करता है। विलियम फ्रेंच ये 1608 की बात है, जहांगीर काल में सूरत आया था। बुलंद दरवाजे को उसकी सारी दुनिया में सबसे ऊंचा और भव्य माना। लाहौर को पूर्ण लाहौर को पूर्ण पूर्व का सबसे बड़ा शहर माना। अनारकली की दंत कथा का भी इसने उल्लेख किया। फिर आप देखेंगे फ्रांसिस्को पेलसार्ट, यह यह एक डच फैक्टर गुमास्ता था और जहांगीर के काल में आया था और आगरा में डच टकसाला का अध्यक्ष था। नील उत्पादक का उत्पादकों का इसने वर्णन भी किया इस समय के, ठीक है।
फिर आप देखेंगे जॉन बैप्टिस्ट टेविनियर, ये सोलह सौ अड़तीस से सोलह सौ तिरसठ, फ्रांसीसी यात्री जिसने छह बार भारत की यात्रा की थी, पेशे से जौहरी था और इसने अपनी यात्रा विवरण ट्रेवल्स इन इंडिया में शाहजहां और औरंगजेब के शासनकाल का विस्तार से वर्णन किया। निकोलाओ मनुची, ये आप देखेंगे सोलह सौ तिरपन से सत्रह सौ तक, इतावली यात्री ने चौदह वर्षों की अल्पायु में ही गृहनगर वेनिस से भागकर एशिया माइनर और फारस की लंबी यात्रा कर भारत पहुंचा था। दारा शिकोह की सेना में तोपची के रूप में नौकरी किसने। दारा की मृत्यु के बाद चिकित्सक का पेशा अपना लिया और मनुची ने स्टोरियो दा मोगोर नामक संस्करण लिखा। इसे सत्रहवीं बार शताब्दी के भारत का अंतिम दर्पण कहा जाता है। फ्रांसीसी फ्रांसिस वर्नियर, ये सोलह सौ छप्पन से सत्रह सौ सात की बात है। फ्रांसीसी यात्री पेशे से चिकित्सक था। औरंगजेब के बीच हुए उत्तराधिकारी की लड़ाई का साक्षी था और इसने मुगल काल का विशद इतिहास travels in the Mughal empire नाम से लिखा। फिर आप लोगों ने मैन डेल डेस्लो शाहजहां के शासनकाल में सोलह सौ अड़तीस में भारत आया था, अल्प समय तक ये भारत में रहा था। तो इन विदेशी यात्रियों को भी याद रखा करिएगा। फिर आप लोग क्या करेंगे कि पुरातात्विक स्रोतों से भी मुगल काल के बारे में जानते हैं, क्या करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं या जानते हैं। तो इसमें कौन कौन से आप क्या क्या पढ़ेंगे, तो इसमें आप लोग देखेंगे कि मुगल काल के, तो मुगल कालीन इतिहास के अध्ययन के लिए साहित्यिक के साथ साथ पुरातात्विक स्रोतों की भी महत्वपूर्ण स्थान है। और साहित्यिक स्रोत मुगल कालीन इतिहास की आधारशिला है, फिर भी पुरातात्विक स्रोतों से भी काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। मुगल कालीन पुरातात्विक स्रोतों में कुछ अभिलेख हैं, सिक्के हैं, ऐतिहासिक इमारतें हैं, जिसमें मुगल कालीन इतिहास पर प्रकाश पड़ता है इनसे। और अभिलेखों से विभिन्न शासकों के राज्यों की सीमा और शासन का के काल के तिथि क्रम निर्धारण में सहायता मिलती है। मुगल काल में विभिन्न शासकों ने विभिन्न आकार प्रकार धातु मूल्य के सिक्के भी ढलवाए थे। इन्हें देखकर शासन विशेष की आर्थिक स्थिति का भी पता लगाया जा सकता है। सिक्कों क्या सिक्कों पर खुदी इबार इबारतों से तिथि क्रम एवं सम्राटों की उपाधि का भी पता लग चलता है। मुगल काल में स्थापत्य का जो विकास हुआ उसका अंदाजा तत्कालीन किलों, मस्जिदों इत्यादि को देखकर लगाया जा सकता है। इनमें से अनेक अभी भी अच्छी स्थिति में है, उन्हें देखकर मुगलों की कलात्मक अभिरुचि और आर्थिक संपन्नता का अंदाजा लगाया जा सकता है। भारत में मुगल वंश का संस्थापक बाबर का बाबर कला का प्रेमी था और परंतु आप देखेंगे कि समय अभाव के कारण वह वास्तुकला के क्षेत्र में कोई महत्वपूर्ण योगदान नहीं दे दे पाया। हुमायूं भी वास्तुकला के क्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण नहीं कर सका। वास्तुकला के क्षेत्र में बाबर और हुमायूं की अनुपलब्धि एक तरफ जहां बाबर के राज्य निर्माण में व्यस्तता का द्योतक है, वहीं दूसरी तरफ हुमायूं की अस्थिरता को भी इंगित करता है।
मुगल वास्तुकला का विकास अकबर के शासनकाल से होता है और अकबर के शासनकाल में आगरा, फतेहपुर सीकरी में भव्य और उत्कृष्ट भवनों का निर्माण हुआ। अकबरकालीन इमारतें उस काल के समाज, अर्थव्यवस्था, राज्य की सुदृढ़ता एवं अकबर की राज्य एवं शासन पर मजबूत पकड़ की ओर ध्यान एक तरह से आकृष्ट करती है। अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य अपने चरमोत्कर्ष पर था और रा, तथा राज्य में राज्य में सर्वत्र शांति थी। फलस्वरूप फलस्वरूप अकबर के काल में अनेक भव्य इमारतों का निर्माण हुआ और शाहजहां के शासनकाल में निर्मित भवनों में सुदृढ़ता की अपेक्षा सुंदरता अधिक दिखती है, जो मुगल साम्राज्य में आ रही कमजोरी को इंगित करती है। औरंगजेब के काल में वास्तुकला लगभग मृतप्राय हो गई थी और जिसका पता चलता है कि उसका काल अशांति और अराजकता का काल था और मुगल साम्राज्य अपने पतन की ओर चल रहा था। मुगल काल में सोने, चांदी और तांबे के सिक्के का प्रचलन थे, जिनकी एकरूपता तथा शुद्धता सराहनीय थी। और मुगल कालीन सिक्कों सिक्के भी मुगलों के इतिहास के अध्ययन की एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्रोत हैं। मुगल सिक्कों से शासकों की तिथि क्रम, उनकी स्थिति, अभिरुचि की जानकारी मिलती है। बाबर के चांदी के सिक्के पर एक तरफ कलमा और खलीफाओं के नाम, तो वहीं दूसरी ओर आप देखेंगे बाबर का नाम उपाधि अंकित मिलती है। शेरशाह ने शेरशाह ने मिली जुली धातुओं के स्थान पर शुद्ध चांदी का सिक्का रुपया चलाया था। अकबर ने मुहर मुहर संसब और इलाही जैसे बड़े आकार में के शुद्ध के सोने के शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे, जो अकबरकालीन राजनीतिक सुदृढ़ता, मजबूत अर्थव्यवस्था और कुशल प्रशासन को इंगित करता है। आप सोचिए कि उस समय सोने के सिक्के हुआ करते थे और आप सोचिए सही कहा जाता है कि भारत एक समय सोने की चिड़िया हुआ करता था, वो सभी लूट के ले गए। अकबर ने कुछ सिक्कों पर राम और सीता की मूर्ति अंकित करवाई और देवनागरी में राम सिया लिखवाया। अकबर द्वारा प्रचलित यह सिक्के राम सिया अंकित एक महान शासक उदात्त और धर्मनिरपेक्ष चरित्र को उजागर करता है कि यानी कि ये बताता है कि अकबर एक तरह से निरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष शासक था और उसका कोई किसी धर्म के साथ भेदभाव नहीं करता था। जहांगीर के कुछ सिक्कों में उसका तथा नूरजहां का नाम अंकित है और तथा कुछ सिक्कों पर उसे हाथ में शराब का प्याला लिए हुए अंकित किया गया है, जो शासक की रक्तप्रियता को दर्शाता है। शाहजहां औरंगजेब के काल में भी सिक्कों सिक्कों का प्रचलन जारी रहा, परंतु उनकी शुद्धता में कमी आ गई, जिसके शासन शासन में आ रही कमजोरी का पतन बताता है। तो ये देखिए, आप देखेंगे कि जो मध्यकालीन भारत है, इसके जो स्रोत हैं जानने के, उस समय के बारे में जानने के मुख्य प्रमुख आप देखिए स्रोत हैं। तो अगली क्लास में हम लोग भारत में इस्लाम का आगमन किस तरह से हुआ उस पर बात करेंगे, विस्तार से बात करेंगे। और आपके कुछ सुझाव हो तो आप लोग भी बता सकते हैं, कोई क्वेश्चन हो आप लोगों के तो आप लोग भी नीचे लिख सकते हैं, ठीक है, पूछ सकते हैं।